हाँ हेलो दोस्तों, Rajwant Singh mohali Property Gurukul में आपका बहुत बहुत स्वागत। हेलो दोस्तों, Rajwant Singh Mohali, real estate mentor, real estate author, real estate developer and real estate trainer. आज का जो टॉपिक है बहुत ही बढ़िया टॉपिक है। ये एक किताब यू कैन विन, आपने ज़रूर सुना होगा उसका नाम, इस पता नहीं कितनी लैंग्वेज में छपी है ये। शिव खेड़ा इंडियन ऑथर हैं, उनकी किताब है। उन्होंने अपनी किताब में एक कोट दिया हुआ है, winners do not do the different things, they do the things differently. मतलब जो कामयाब लोग हैं वो अलग बातें नहीं करते, अलग चीज़ें नहीं करते, वो अलग काम नहीं करते, लेकिन हर काम को अलग तरीके से करने की कोशिश करते हैं। तो इसके ऊपर मेरा आज मन था कि आपके साथ अपनी दो बातें शेयर की जाएं। तो सबसे पहले तो यही मैंने कहा लिखा है कि जो कामयाब लोग हैं वो अपना काम कैसे करते हैं, डिफरेंटली कैसे करते हैं। ये मैंने छः पॉइंट इसमें लिखी है। छः पॉइंट में मैंने अपनी ज़िंदगी में जो मैंने नोट किया है, अपनी किताबों में जो मैंने लिखने की कोशिश की है, वो आपके साथ बात कर रहा हूँ। पावर ऑफ बिजनेस मेरी एक किताब है, वो जो लिखी पड़ी है, लेकिन वो अभी मतलब उसको पब्लिश नहीं किया जा सकता। उसके हिसाब से जो मैंने उसमें लिखा है कि कोई भी आदमी, यदि हम बिजनेस की बात करें, क्योंकि मैं बिजनेस कोच हूँ तो बिजनेस की बात करता हूँ, जो कोई भी बिजनेस शुरू करने से पहले हमें या कोई भी काम शुरू करने से पहले हमें क्लैरिटी चाहिए होती है। क्लैरिटी का क्या मतलब है कि हमने हर तरीके से जो काम करना है उसका एनालिसिस करना ज़रूरी है। हर तरीके से उसका हमें एनालिसिस करना पड़ेगा, उसके बारे में स्टडी करनी पड़ेगी, उसके बारे में जो लोग काम कर रहे हैं। सपोज़ आप भट्ठा लगाने की बात कर रहे हो, भट्ठा लगाना है आपने, तो भट्ठा लगाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो जिन लोग ने भट्ठा लगाया हुआ है और सक्सेसफुली रन कर रहे हैं, हम उनके पास जाएंगे, उनसे क्लैरिटी लेंगे, उसमें जो आने वाले चैलेंज है उसके बारे में बात करेंगे, वो चैलेंज को कैसे हैंडल किया जाना है उसके बारे में बात करेंगे। तो जैसे जैसे हमारी क्लैरिटी बढ़ती जाएगी, हम, हम वो बिजनेस में हमारा रुचि बढ़ती जाएगी कि हम ये बिजनेस कर सकते हैं। सो सिंपल बात यह है, सबसे पहले क्लैरिटी। क्लैरिटी का मतलब है education, learning. Learning is the process of earning. मैंने कल ही अपनी वीडियो में बताया था, learning is the process of earning. So उसके बाद फिर हम प्रायोरिटी करते हैं कि यदि हमें समझ आ गया, क्लैरिटी होगी हमें कि हमने ये काम करना है, बिजनेस करना है या कोई और काम करना है, जिन्होंने जहाज़ बनाया है उनको पता लग गया कि हमने जहाज़ बनाना है, तो फिर वो प्रायोरिटी सेट करते हैं। ये नहीं कि शाम के टाइम छः बजे सात बजे तो उनके जो दोस्त शराब पीने वाले दोस्त हैं उनके साथ वो जाके बैठेंगे, नहीं, वो अपने तरीके से प्रायोरिटी सेट करेंगे कि मैं आज का जो टाइम है ये इस काम को किस तरीके से देना है।
ये नहीं कि हम मतलब का हमारे सपने बड़े बड़े हमने ले लिए, अपने सब बहुत बड़ी बड़ी प्लान तैयार कर लिए और उसको लागू नहीं कर रहे। लागू करने के बजाय हम ताश खेलने वालों के पास बैठ गए, शराब पीने वालों के पास बैठ गए, कोई इधर उधर चले गए, अपने मतलब इधर कहीं घूमना फिरना हो गया, कहीं नहीं। आपको प्रायोरिटी सेट करनी पड़ेगी। जब आपकी प्रायोरिटी सेट हो जाती है तो फिर आपका एक्शन शुरू हो जाता है। तो फिर एक्शन जब होगा तो फिर उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, काम करोगे जब, एक्शन का मतलब काम, काम में आपका कोई प्लस होगा, कोई माइनस होगा, क्योंकि ये पहली बारी काम कर रहे हो, कोई गलती भी होगी, जो भी है उसका बाद हमें रिजल्ट मिलता है। रिज़ल्ट मिलने के बाद हम देखते हैं कि रिज़ल्ट कितना बढ़िया मिला, क्या हम अपनी एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंगली हमें रिज़ल्ट मिला, क्या हमें अपने तरीके से जो हम चाहते थे वो उस तरीके का रिज़ल्ट मिला। यदि मिला तो ठीक है, नहीं क्योंकि नया काम करते हैं तो बार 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 मॉडिफिकेशन या मतलब कलरी उसमें करेक्शन करने की गुंजाइश रहती है। तो यदि हमें रिज़ल्ट अपने तरीके से नहीं मिला तो हम दोबारे फिर वो काम करते हैं, फिर उसमें इम्प्रूवमेंट्स आ जाती हैं। जितना इम्प्रूवमेंट होती चली जाएगी, जितनी भी इम्प्रूवमेंट हम करते चले जाएंगे अपने काम में, तो वो हमें कॉन्फिडेंस देगी। और दोस्तों कॉन्फिडेंस की सारी गेम है। विनर्स के पास क्या होता है, और कुछ नहीं होता, कॉन्फिडेंस होता है। जिस आदमी ने जहाज़ बनाना शुरू करा, लोगों ने उसको मना किया कि तुम नहीं बना सकते। मार्कोनी ने रेडियो बनाना शुरू किया, उसको मना किया कि तुम नहीं बना सकते, लेकिन उनके पास क्या था, कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस की वजह से वो लोग जीनियस साबित हुए। जिन लोगों को पागल कहा गया कि ये पागल हैं, ये लोग अलग बातें करते हैं, they they do the things differently, मतलब वो अलग बातें करते थे तो उनको पागल कहा गया। जब पागल ने पागलों ने अपना काम करके दिखा दिया तो लोगों ने उनको बुद्धिमान कहा और सिजदा किया, उनके आगे सर झुकाया कि वाह क्या बात है, क्या आपने क्या बना दिया। सो दोस्तों ये जो सबसे ज़रूरी चीज़ यही है, आपने कोई भी काम करना है, कोई भी बिजनेस शुरू करना है। लोग real estate का काम सीखने के लिए मेरे पास आते हैं कि हमें सर ये करो, कई तो रातों रात अमीर बनने के चक्कर में मेरे को बातें करते हैं मेरे साथ। तो मैं उनको कहता हूँ भाई ये learning is the process of earning है। आपने ग्रेजुएशन करके, पोस्ट ग्रेजुएशन करके 16 साल कॉलेजों में गाल दिए और जहाँ से आपको 10 या बीस हज़ार की नौकरी मिलने वाली है, और हम आपको क्या ट्रेनिंग देने वाले हैं, real estate की ट्रेनिंग देने वाले हैं। Real estate की ट्रेनिंग का मतलब है जहां हमें life ऑफ सिग्निफिकेंस मिलती है। life ऑफ सिग्निफिकेंस का मतलब जिसके पास पैसा भी हो और टाइम भी हो। तो life ऑफ सिग्निफिकेंस लेने के लिए आपको कम से कम वहाँ 16 साल दिए, 16 महीने तो दे दो, इतने इम्पेशेंट तो मत हो। तो दोस्तों जो लोग विनर्स हैं वो इन बातों का ध्यान रखते हैं, वो अपने एफर्ट्स पुट करते हैं, उसमें एफर्ट्स पुट करते हैं और कंसंट्रेशन के साथ काम करते हैं, प्रायोरिटी सेट करते हैं। प्रायोरिटी सेट, प्रायोरिटी सेट करने के बाद एक्शन होता है, फिर रिजल्ट होता है, फिर उनके इंप्रूवमेंट्स है, फिर उसके कॉन्फिडेंस है। इस तरीके से जो विनर्स हैं, जो कामयाब लोग हैं, इस तरीके से वो आगे बढ़ते हैं। दोस्तों सिंपल मैसेज था, यू कैन विन किताब यदि आपको मिलती है तो जरूर जरूर पढ़नी चाहिए। बड़ी सिंपल किताब है, बहुत अच्छी किताब है, बहुत लैंग्वेज में है, तो आप उसको खरीद के पढ़ सकते हो, बहुत बढ़िया है। तो उसी की किताब का मैं जो था ये कोटेशन थी आज, तो मैं आपके साथ शेयर करने वाला था। सो दोस्तों थैंक यू वेरी मच, मिलता हूँ जल्दी एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन जरूर दबा दो, ताकि ऐसी वीडियो, कोई अच्छी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। आपका सवाल हो कमेंट बॉक्स में, वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर और इसके ऊपर चर्चा कर सकते हो। मिलता हूँ जल्दी एक नए टॉपिक के साथ। आप अपना ध्यान रखें, पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। Learning is the process of earning. जितना आप लर्निंग करोगे उतनी आपकी अर्निंग और कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा। Thank you very much.